हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं Anju Yadav, learn with India 2024 के ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत करती हूं। आप लोग कैसे हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमें आशा और विश्वास है कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ और मस्त होंगे, अपनी पढ़ाई रख कर रहे होंगे। और इस चैनल पर आप लोग जुड़ करके आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। वर्तमान में एमसीक्यू के रूप में व्याख्या सहित कंप्लीट क्लास दी जा रही है, लेकिन आने वाले समय में टॉपिक वाइज डिस्कस करके उस पर संबंधित एमसीक्यू कराया जाएगा और संपूर्ण टीचिंग से संबंधित तैयारी करवाई जाएगी। आप लोग जुड़ कर हमसे आप लोग अपने लक्ष्य को प्राप्त करिए, हमें भी सपोर्ट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए। और यदि हमारे वीडियो में, हमारे पढ़ाने में कोई कमी हो तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि उस कमी को कमेंट के माध्यम से हमें बताइए कि क्या कमी है। उस कमी को मैं दूर करके आने वाले समय में एक अच्छे बेहतरीन ढंग से आप लोगों की तैयारी करवाई जाए। आज हम लोग भूगोल के सौरमंडल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को इसमें इंक्लूड किए हैं और व्याख्या सहित कंप्लीट चैप्टर को इसमें इसमें सौरमंडल से जितने भी प्रकार के प्रश्न बनेंगे उन सभी प्रश्नों को इसमें इंक्लूड किए हूँ। और ऑल इंडिया एग्जाम जितने भी एग्जाम है जिसमें भूगोल पूछा जाता है उन सब के लिए ये रामबाण सिद्ध होगा वीडियो। आइए बिना समय गवाए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। और आज का पहला प्रश्न है, आकार की दृष्टि से सबसे बड़ा ग्रह कौन है? बुध है, शनि है, बृहस्पति है, अरुण है। तो प्रश्नों को देखिए ध्यान से। पूछा है आकार की दृष्टि से सबसे बड़ा ग्रह कौन है, तो सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। वर्तमान समय में वर्तमान समय में सौरमंडल में कुल आठ ग्रह हैं। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। एक बार और देख लेते हैं कि वर्तमान समय में सौरमंडल में कुल आठ ग्रह हैं। कौन कौन है? बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति है, शनि है, अरुण है, वरुण है। आकार की दृष्टि से सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है, सबसे छोटा ग्रह बुध है। और बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल इनको पार्थिव ग्रह या आंतरिक ग्रह कहा जाता है, जबकि बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण को पार्थिव जोवियन ग्रह कहा जाता है या बाह्य ग्रह भी कहा जाता है। और देख लेते हैं इससे जो प्रश्न बनते हैं, सूर्य से बढ़ती दूरी के आधार पर ग्रहों का क्रम क्या है? मतलब सूर्य से दूरी के हिसाब से सबसे नज़दीक, उससे दूर, उससे दूर, उससे दूर, सबसे दूर, इस तरह क्रम के आधार पर सबसे मतलब ग्रहों का क्रम क्या है। तो सूर्य से सबसे नज़दीक बुध है, उसके बाद शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण है।
एक बार और देख लेते हैं, सूर्य से बढ़ती दूरी के आधार पर ग्रहों का क्रम क्या है? तो सूर्य से बढ़ते दूरी के आधार पर ग्रहों का क्रम सबसे नज़दीक सूर्य से बुध है, उसके बाद शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। तो सबसे नज़दीक बुध हुआ और सबसे दूर वरुण हुआ, जिसे नेपच्यून कहा जाता है और बुध को इंग्लिश में मरकरी कहा जाता है। अब और देख लेते हैं आकार की दृष्टि से क्रमशः बड़े से छोटे ग्रह, तो सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है, उसके बाद शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध है। और प्रश्न पूछा था कि आकार की दृष्टि से सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है, तो बृहस्पति के बारे में कुछ और जानकारी हम ले लेते हैं। तो आकार की दृष्टि से सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है और इससे और बुध से संबंधित जो प्रश्न बनने वाले हैं, संभावित हैं, उनको भी इसमें इंक्लूड किया गया है। आइए हम लोग देख लेते हैं। आकार में सबसे बड़ा होने के कारण मास्टर ऑफ गॉड पूछ देगा प्रश्न में, मास्टर ऑफ गॉड किस ग्रह को कहा जाता है? तो जुपिटर को कहा जाता है, यानी बृहस्पति को कहा जाता है। बृहस्पति का आकार कितना है? यह पृथ्वी के ग्यारह दशमलव दो गुना बड़ा है, मतलब ग्यारह गुना बड़ा है पृथ्वी से। इसका विषुवतीय व्यास सबसे अधिक है, मतलब बृहस्पति का विषुवतीय व्यास सबसे अधिक है, एक लाख बयालीस हजार नौ सौ चौरालीस किलोमीटर है। इसका घूर्णन काल, घूर्णन का मतलब होता है अपने अक्ष पर, मतलब अपने अक्ष पर जो घूर्णन करता है वो नौ घंटे पचास मिनट और तीस सेकंड का समय लेता है। बृहस्पति के वायुमंडल में हाइड्रोजन और हीलियम गैसों के गैसों की विद्यमानता है, मतलब यहाँ पर ज़्यादा बृहस्पति के वायुमंडल बृहस्पति के वायुमंडल में हाइड्रोजन और हीलियम गैस की अधिकता है। यह सबसे बड़ा, सबसे भारी लाल धब्बों वाला ग्रह है। मतलब प्रश्न पूछ देगा कि सबसे भारी ग्रह कौन है, तो बृहस्पति है। सबसे बड़ा बृहस्पति है। लाल धब्बों वाला ग्रह बृहस्पति है। लाल ग्रह पूछेगा तो मंगल होगा, लाल धब्बों वाला ग्रह बृहस्पति होगा। वर्तमान समय में बृहस्पति के पंचानवे उपग्रह हैं, ये विकिपीडिया के अनुसार है। वर्तमान में पंचानवे बृहस्पति के हैं और सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह शनि है, लगभग 145 के करीब में है उनके ग्रह, वर्तमान में खोजा गया है। गैनीमीड बृहस्पति एवं सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है, मतलब जो बृहस्पति के 95 उपग्रह हैं उनमें से गैनीमीड सबसे बड़ा उपग्रह है और ये सौरमंडल का भी सबसे बड़ा उपग्रह है। प्रश्न नंबर दो है, किस किस ग्रह को स्विफ्ट प्लेनेट के रूप में जाना जाता है? मंगल को, बृहस्पति को, शुक्र को, बुध को। तो बुध को स्विफ्ट प्लेनेट के रूप में जाना जाता है। आइए बुध से संबंधित और जो प्रश्न बन सकते हैं उसको देख लेते हैं हम लोग।
मिसप्रिंट हो जा रहा है थोड़ा। बुध को स्विफ्ट प्लेनेट के रूप में जाना जाता है क्योंकि यह अंतरिक्ष में बहुत तेजी से यात्रा करता है, मतलब परिक्रमा बहुत तेजी से करता है, परिक्रमा सैंतालीस किलोमीटर प्रति सेकंड, इसीलिए बुध को स्विफ्ट प्लेनेट का रूप या संज्ञा दिया गया है। कोई पूछ देगा कि बुध का परिक्रमण गति क्या है, तो सैंतालीस किलोमीटर प्रति सेकंड, मतलब एक सेकंड में सैंतालीस किलोमीटर वो दूरी तय कर लेगा। यह सूर्य की परिक्रमा अट्ठासी दिन में पूरा करता है। इसका घूर्णन काल, घूर्णन काल का मतलब अपने अक्ष पर एक चक्कर अंठावन दशमलव छः पाँच दिन में करता है। सूर्य से सबसे निकटतम ग्रह, सूर्य से सबसे निकटतम ग्रह लगभग औसत दूरी पाँच पाँच सौ छिहत्तर लाख किलोमीटर है। सूर्य से सबसे नज़दीक दूरी ग्रह कौन है? बुध है। और सबसे छोटा ग्रह भी बुध है। व्यास इसका लगभग चार हज़ार आठ सौ उन्यासी दशमलव चार किलोमीटर है। बुध ग्रह पर जीवन की संभावना नहीं है, यहाँ पे जीवन की संभावना नहीं है। आठों ग्रह में पृथ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जिस पर जीव पाए जाते हैं, अन्यथा अन्य ग्रहों पर जीव नहीं पाया जाता है। जीवन के लिए उपयुक्त दशाएं ही उपलब्ध नहीं तो वहाँ पे जीव जीव क्या पाए जाएंगे। प्रश्न नंबर तीन है, किस ग्रह का एक दिन एक वर्ष से बड़ा होता है? मंगल का, पृथ्वी का, शुक्र का, बुध का। तो शुक्र ग्रह का एक दिन एक वर्ष से बड़ा होता है क्योंकि शुक्र का घूर्णन काल अपने अक्ष पर एक चक्कर दो सौ तैंतालीस दिन में लगभग एक दिन का निर्धारण होता है, जबकि उस इसका परिक्रमण काल, परिक्रमण काल का मतलब होता है, घूर्णन काल का मतलब होता है कि ग्रह जो अपने अक्ष पर घूमते हैं उसे घूर्णन काल कहा जाता है और घूर्णन काल से ही दिन रात का निर्धारण होता है। तो सूर्य का घूर्णन काल दो सौ तैंतालीस दिन के बराबर होता है, पृथ्वी के दो सौ तैंतालीस दिन जो होता है उसके बराबर होता है। जबकि परिक्रमण काल जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं वो दो सौ चौबीस दशमलव सात दिन का होता है, एक वर्ष का निर्धारण करता है। तो घूर्णन काल दिन का निर्धारण करता है और परिक्रमण काल एक वर्ष का निर्धारण करता है। तो घूर्णन काल दो सौ तैंतालीस दिन का है जबकि परिक्रमण काल दो सौ चौबीस दिन का है। तो इस तरह शुक्र का एक दिन एक वर्ष से बड़ा हुआ। सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह शुक्र को कहा जाता, माना जाता है या है। पृथ्वी से सबसे नज़दीक ग्रह बुध तो सूर्य से सबसे नज़दीक ग्रह था, लेकिन यहाँ पे पृथ्वी से सबसे नज़दीक या समीपस्थ ग्रह शुक्र है, जिसकी औसत दूरी दूरी चार दशमलव एक एक करोड़ किलोमीटर है। पृथ्वी और शुक्र के बीच की दूरी चार दशमलव एक एक करोड़ किलोमीटर है। और शुक्र से जो भी प्रश्न बनते हैं उसको भी हम लोग देख लेते हैं। शुक्र को प्रेशर प्रेशर कुकर वाला ग्रह, पृथ्वी की बहन, पृथ्वी की जुड़वा ग्रह, भोर का तारा, शाम का तारा कहा जाता है। यदि प्रश्न में आ जाए कि प्रेशर कुकर वाला ग्रह कौन है तो शुक्र होगा। पृथ्वी का बहन शुक्र होगा, पृथ्वी की जुड़वा बहन शुक्र होगा।
जाएगा कि शाम का तारा किसे कहा जाता है, तो वो भी उसका भी आंसर उत्तर शुक्र ग्रह होगा। शुक्र ग्रह अन्य ग्रहों अरुण को छोड़कर से विपरीत दिशा में घूमने वाला ग्रह है, क्योंकि सभी ग्रह शुक्र और अरुण को छोड़कर के सभी ग्रह पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर घूमते हैं, जबकि शुक्र और अरुण पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर घूमते हैं। तो प्रश्न में आ जाएगा कि कौन ग्रह अन्य ग्रहों की तुलना में विपरीत दिशा में घूमते हैं, तो शुक्र और अरुण, इनको इनको घूमने की दिशा पूर्व से पश्चिम है, जबकि अन्य ग्रहों की बुध, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, वरुण, ये पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर घूमते हैं और शुक्र ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है। तो सौरमंडल में आठों ग्रहों में बुध और शुक्र के कोई उपग्रह नहीं है। प्रश्न नंबर चार है, सूर्य से पृथ्वी की निकटतम स्थिति को क्या कहा जाता है? पृथ्वी एक इलिप्टिकल पथ पर इस तरह करके घूम मतलब घूमती है सूर्य के चारों तरफ, तो कहीं पे सबसे निकटतम स्थिति होती है तो कहीं पे सबसे दूरतम स्थिति पर होती है। तो ये दीर्घवृत्ताकार पथ पर जब घूमती है पृथ्वी तो सबसे निकटतम स्थिति को क्या कहा जाता है? उपसौर, अपसौर, विषुव, ये सभी। तो सूर्य से निकटतम स्थिति, सूर्य से पृथ्वी के निकटतम दूरी की स्थिति को उपसौर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आइए और हम इसको कंफर्म कर लेते हैं। सूर्य से पृथ्वी के निकटतम दूरी स्थिति को उपसौर या पेरिहेलियन कहते हैं। यह स्थिति तीन जनवरी को होती है। लगभग चौदह करोड़ सत्तर लाख किलोमीटर की दूरी पर होती है पृथ्वी सूर्य से। और सूर्य से पृथ्वी की अधिकतम दूरी की स्थिति को अपसौर अपहेलियन कहा जाता है। वह स्थिति चार जुलाई को होती है। उस समय सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी पंद्रह करोड़ बीस लाख किलोमीटर की होती है। तो अपसौर किस दिन होता है? तीन जनवरी को होता है। अपसौर में पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी कितनी होती है? चौदह करोड़ सत्तर लाख किलोमीटर होती है। और सूर्य से पृथ्वी की अधिकतम दूरी की स्थिति को अपसौर कहा जाता है और यह स्थिति चार जुलाई को होती है। और इन इस स्थिति पर, अपसौर की स्थिति पर पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी पंद्रह करोड़ बीस लाख किलोमीटर होता है। आइए पृथ्वी के बारे में कुछ और जान लेते हैं फैक्ट। पृथ्वी एक मात्र ग्रह है जिस पर जीवन पाया जाता है। इससे पहले चर्चा हुई है कि जो आठों ग्रह हैं उनमें से पृथ्वी ही एक ऐसी ग्रह है जिस पर जीवन पाया जाता है। पृथ्वी पृथ्वी ध्रुवों पर चपटी होने के कारण पृथ्वी का आकार जियायड है। पृथ्वी पूरी तरह गोल नहीं है, ध्रुवों पर चपटी है। भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का व्यास बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर है। ध्रुवों पर पृथ्वी का व्यास कितना है?
बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर है। प्रश्न में आ जाएगा कि भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का व्यास बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर होगा और ध्रुवों पर पृथ्वी का व्यास बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर होगा। अब पृथ्वी का भूमध्य रेखीय परिधि चालीस हज़ार पचहत्तर किलोमीटर है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर पाँच है, पृथ्वी का परिक्रमण काल होता है तीन सौ पैंतालीस दिन पाँच घंटा अड़तालीस मिनट छब्बीस सेकेंड। ऑप्शन नंबर बी है तीन सौ छाछठ दिन छः घंटा अड़तालीस मिनट दस सेकेंड, तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटा अड़तालीस मिनट छब्बीस सेकेंड, तीन सौ छाछठ दिन पाँच घंटा बयालीस मिनट पैंतालीस सेकेंड। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी होगा। एनसीईआरटी, SCERT, विकिपीडिया मतलब जो दिया है इसका आंसर थोड़ा बहुत इधर उधर दिया है, तो कहीं पे तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटा पूरा पूरा दिया है और कहीं पे तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटा अड़तालीस मिनट और छब्बीस सेकेंड दिया है। तो इसके इर्द गिर्द जो आंसर होगा उसी को हम सही मानेंगे। तो ये विकिपीडिया के अनुसार है तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटा अड़तालीस मिनट छब्बीस सेकेंड, और एनसीईआरटी में भी यही उत्तर दिया था, तो हम लोग इसी के इसी को मानेंगे। तो पृथ्वी सूर्य का एक पृथ्वी सूर्य का एक परिक्रमण तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटा अड़तालीस मिनट छब्बीस सेकंड का समय में करती है। मतलब पृथ्वी का एक वर्ष जो सूर्य का एक परिक्रमण करने से एक वर्ष का निर्धारण होता है वह तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटा अड़तालीस मिनट छब्बीस सेकंड का समय होता है। अब हम लोग परिक्रमण और परिभ्रमण काल में थोड़ा कंफ्यूज हो जा रहे हैं, तो यहाँ पे परिक्रमण काल किसे कहा जाता है, परिभ्रमण काल किसे कहा जाता है, उसको उस कंफ्यूजन को दूर करेंगे। देखते हैं परिक्रमण काल का होता है जब पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हुए लगाते हैं लगाती है तो इसे परिक्रमण कहते हैं। जितने समय में पृथ्वी अपनी परिक्रमा पूरा करती है उसे परिक्रमण काल कहते हैं। मतलब जब पृथ्वी सूर्य की चारों ओर चक्कर लगाती हुई लगाती है, मतलब ये सूर्य है, इसके चारों तरफ जब पृथ्वी चक्कर लगाती है तो परिक्रमा करती है तो इसे परिक्रमण कहते हैं, और जब एक चक्कर पूरा करती है जितने समय में उसे परिक्रमण काल कहते हैं। और परिभ्रमण काल या घूर्णन, परिभ्रमण काल को ही घूर्णन काल कहते हैं। तो परिभ्रमण काल जब जब पृथ्वी जब पृथ्वी अपने अक्ष पर पृथ्वी अपने अक्ष पर ही जब घूमती है और एक चक्कर पूरा करती है तो उसे परिभ्रमण काल या घूर्णन काल कहते हैं। जब पृथ्वी सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती हुई वो जब सूर्य का भी परिक्रमा करती है और करती हुई अपना भी एक चक्कर पूरा करती है, तो जो अपना एक चक्कर पूरा करती है उसे ही परिभ्रमण या घूर्णन काल कहते हैं।
और जब एक चक्कर पूरा करती है जितने समय में, उसे परिभ्रमण या घूर्णन काल कहते हैं। पृथ्वी की दैनिक परिभ्रमण गति के कारण फलस्वरूप पृथ्वी का जो घूर्णन गति होता है या परिभ्रमण होता है, जो अपने एक, एक अक्ष, अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करती है, उसके परिणाम स्वरूप दिन रात होता है। और जबकि परिक्रमण, परिक्रमण का मतलब परिक्रमा, जब मंदिरों पर जाते हैं तो हम लोग परिक्रमा करते हैं, तो उसी से संबंधित समझिए कि पृथ्वी जब दूसरे की परिक्रमा करे तो उसे परिक्रमण कहते हैं। तो जब पृथ्वी सूर्य का परिक्रमा करती है तो उसे, उसे वार्षिक, वार्षिक परिक्रमण गति के कारण ऋतु परिवर्तन होता है। एक बार और ध्यान से देखते हैं, कंफ्यूज नहीं होइएगा। पृथ्वी की दैनिक परिभ्रमण गति के कारण जो अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करती है उसके कारण दिन रात होता है, जबकि जब वो सूर्य का एक चक्कर पूरा करती है वार्षिक परिक्रमण गति के कारण ऋतु परिवर्तन होता है। ये प्रश्न आए हुए हैं, थोड़ा कठिन शब्द है लेकिन इसको ध्यान से बेसिक से समझ जाएंगे तो ये कंफ्यूजन नहीं रह पाएगा। पर परिक्रमा से समझ जाइए कि परिक्रमा मंदिर का किया जाता है तो मतलब हम लोग दूसरे का परिक्रमा करते हैं। उसी तरह पृथ्वी चंद्रमा सूर्य का परिक्रमा करती है तो उसे परिक्रमण कहते हैं। अब परिभ्रमण का मतलब वो अपना चक्कर लगाती है। पृथ्वी का परिक्रमण पथ दीर्घवृत्तीय है जिससे सूर्य एवं पृथ्वी के बीच सापेक्षिक दूरी परिवर्तित होती रहती है। देखिए ध्यान से पढ़िए, ऊपर उपसौर अपसौर के बारे में मैं बताई हूँ, वही दिया है। पृथ्वी का परिक्रमण पथ दीर्घ वृत्ताकार होता है, दीर्घवृत्ताकार होता है जिससे सूर्य एवं पृथ्वी के बीच सापेक्षिक दूरी परिवर्तित होती रहती है, जिसे उपसौर और अपसौर की स्थिति कहा जाता है। तो सबसे नज़दीक की दूरी को उपसौर कहा जाता है और सबसे दूर की दूरी को अपसौर कहा जाता है। उपसौर की स्थिति तीन जनवरी को होती है, अपसौर की स्थिति चार जुलाई को होती है। अगला पॉइंट है, पृथ्वी अपने कक्षातल के साथ साढ़े छियासठ अंश का कोण बनाती है। कक्षातल के साथ साढ़े छियासठ छियासठ अंश का कोण बनाती है, जबकि पृथ्वी अच्छे झोंकवा खुद अपने आप साढ़े तीन अंश पे झुकी हुई है। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। प्रश्न नंबर छः है, मंगल का सबसे ऊंचे पर्वत, मंगल का सबसे ऊंचा पर्वत कौन है? Nix Olympia, Phobos Olympia, Deimos Olympia, Ceres. तो मंगल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया है। चंद्रमा के उच्चावच एवं भूगर्भ के अध्ययन को सेलेनोलॉजी कहा जाता है। प्रश्न आ जाएगा कि चंद्रमा के उच्चावच एवं भूगर्भ के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो सेलेनोलॉजी कहा जाता है। चंद्रमा की पृथ्वी से औसत दूरी तीन लाख बयासी हजार दो सौ किलोमीटर है। फ्रेंड्स, यदि समझ में नहीं आ रहा होगा, कोई भी मतलब कंफ्यूजन हो रहा होगा, तो आप कमेंट करके हमसे दोबारा पूछिएगा, ता पूछेंगे तो हम उसे बेहतर ढंग से सोचूंगी कि और बढ़िया से व्याख्या कर सकूं। यदि मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा नए होइएगा तो, और अपने मित्रों के यहाँ मेरे लिंक को शेयर करिएगा। और यदि मेरे पढ़ाने में कोई भी कमी लग रही है तो उसको कमेंट करके हमें बताइएगा, ताकि मैं आप लोगों के अनुसार आप लोगों को किस टॉपिक पे चाह रहा है उसके अनुसार वीडियो बना सकूँ। प्रश्न नंबर सातवां है, पार्थिव ग्रह किसे कहा जाता है? बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। ऑप्शन नंबर बी है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। बुध, शुक्र, मंगल, बृहस्पति। तो पार्थिव ग्रह या ठोस ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल को कहा जाता है। पार्थिव ग्रह को ही आंतरिक ग्रह कहा जाता है। और बाह्य ग्रह बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण को कहा जाता है। जोवियन ग्रह भी इन्हीं को कहा जाता है। गैसीय ग्रह लघु ग्रह कहा जाता है पृथ्वी मंगल को, शुक्र शनि को, बुध शुक्र को और बृहस्पति बुध को। तो लघु ग्रह बुध और शुक्र को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। प्रश्न नंबर नौ है, पृथ्वी से दृश्य ग्रह हैं, मतलब पृथ्वी से दिखाई देने वाले ग्रह कौन कौन हैं? अरुण, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि। ऑप्शन नंबर बी है बुध, शुक्र, मंगल, बृहस्पति, शनि। शुक्र, अरुण, वरुण, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, अरुण, वरुण, शनि। तो पृथ्वी से दृश्य ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी, बुध, शुक्र, मंगल, बुध, शुक्र, मंगल, बृहस्पति और शनि हैं। अरुण वरुण दृश्य नहीं है। तो पृथ्वी से पांच ग्रह दृश्य हैं। कौन कौन है? बुध है, शुक्र है, मंगल है, बृहस्पति है, शनि है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आज का अंतिम प्रश्न है, जोवियन या गैसीय ग्रह हैं। जोवियन या गैसीय ग्रह किसे कहा जाता है? बुध, शुक्र, मंगल, बृहस्पति, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, यूरेनस या नेपच्यून। यूरेनस को अरुण, नेपच्यून को वरुण कहा जाता है। बृहस्पति, शनि, शुक्र, बृहस्पति, पृथ्वी, पृथ्वी, सूर्य, बुध, शुक्र। तो बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण ये जोवियन या गैसीय ग्रह कहलाते हैं। सूर्य से जो नज़दीक ग्रह है उसे पार्थिव ग्रह कहा जा, कहा जाता है, जैसे बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। और मंगल के बाद आता है बृहस्पति। मंगल और बृहस्पति के बीच में छोटे छोटे क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं। बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण ये गैसीय ग्रह कहा जाता है इन्हें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और इसे अपने मित्रों में शेयर करिएगा। यदि मेरे वीडियो पढ़ाने में कोई भी कमी हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, और आप किस टॉपिक पे पढ़ना चाह रहे हैं उसको भी कमेंट बताइएगा, मैं उसको व्याख्या सहित आप जैसे पढ़ना चाह रहे होंगे वैसे बताइएगा, मैं वैसे पढ़ाने के लिए पढ़ाऊँगी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.